आज हम हमारे हिंदी विशय में अपने तीसरी इकाई जिसका नाम है क्या निरास हुआ जाय यह एक निबंद प्रकार है और इस गध्य के जो लेखत है उसका नाम है हजारी प्रसाद ग्रिवेदी तो यह निबंद प्रकार में निबंद किसे कहते है तो एक सिमित आकार के भीतर किसी विशय या वर्णन या प्रतिपादित एक विशय निजीपन, स्वच्छंदता, सौस्ठव, सजीवता तथा संबदता के साथ किया जाना ही निबंद कहलाता है तो यह जो हजारी प्रसाद जी है वो एक अच्छे निबंद कार है क्या निरास हुआ जाए अपनी एकाई का नाम क्या है क्या निरास हुआ जाए तो लेखक कैना जाते हैं कि जब हमारे जीवन में कोई ऐसी परिस्तितिया या कुछ गटना ऐसी बनती है कि हमें है वो निरासा मिलती है हम निरास हो जाते हैं तो यह गटना या परिस्तितियों के सामने हमें निरास होना नहीं चाहिए यह बताने के लिए हर हजारी प्रसाद द्वीवेदी जी ने इस निबंद में अपने जीवन में कुछ गटनाय बनी है उसका वणन किया हुआ है तो पहले हम हजारी प्रसाद ची के परिचाय में देखे तो उसका जन्म सन 1907 और निधन सन 1989 में हुआ था आच्चारी हरी प्रसाद द्वेदी का जन्म बलिया उत्तर प्रदेश जीले के दुबे का छप्रा नामक गाउमें हुआ था पारिवारिक परवंपरा अनुसार संस्कृत का अध्यन सरू करन करके उन्होंने हिंदू कासी विध्याले में विश्व विध्याले से ज्योतिस चार्य की परिक्सा उत्तिन की वो क्या है पंडित है उसने पढ़ाई जो की उसमें ज्योतिस के बारे में परिक्सा देकर पढ़ गुरु देव रविंद्र नाच के आश्राम में 1940-1950 तक की हिंदी भवन में निर्देशक में रहे। के छे के तेने जे एक बदिपरम परा अनुसार संस्कुरुत नो युणे अभ्यास सरू करे। अन्ने पची एनने हिंदु कासी विश्व विद्याले छे तेने जोतिस चार्या जोतिस नूझे ग्नान होय युण्या माटिनी जे परिग्सा आवे तेने पास करी। पास करी गुरुदेव रविंद्रनाथ के आश्रम में पचि गुरुदेव रविंद्रनाथ ना आश्रम मा उगणी सोने चालेश ची सीशन उगणी सो पच्चा सुधी हिंदी भवन मा निर्देशक तरीगे ए रया तत पच्चात कासी हिंदू विश्व विद्याले वाराण सी एवं पंजाब विश्व विद्याले चंडी गड में हिंदी विभाग में प्रोफेसर तखा अध्यक्स पदपर कारियो किया जो तिसा चार्य की परिक्सा पास करले बाद में उन्होंने क्या किया तो के हिंदू विश्व विध्याले वाराण शी औने पन्जाब विश्व विध्याले चन्डी गद माँ हिंदी विभाग में एने प्रोकेशर औने अध्यक्स तरीके पा देखले के जग्या उपर देने काम टर्यों भारत सरकार ने उन्हें पद्मा भूसन की उपादी से संद्मानित किया तेने पद्मा विपूसन होए एवोड़ पन प्राप्त करे ओज़े नाथ लिए संद्मानित करवा मां आगया हिंदी साहित्य जगत में ज्वीवेदी ची एक निबंदगार, उपनियासकार, समालोचक तरथा सोध करता इतियासकार के रुप में प्रचलित है ते प्रख्यात केवी रिदे था तोके हिंदी साहित्याना जगतमा तेम एक निबनकार छे उपनियास लखे छे समालोचे अनेक सोध करता हैं सोधी ने मतलब के छे एने साहित्यामा सारुवेव काम करियाने ते प्रख्यात हैं असोपके फूल, विचारप्रवा, पुटज, कल्पन, आदी निबन संग्र, बाण भटकी आत्मकथा, पुन नर्वाद, चारुल, चंद्रलेग, अनामदास का पोधा, उपन्यास तथा, कबिर, सुर्दास, हिंदी साहित्या का आदिकल, साहित्या सहचर, हिंदी साहित्या, उ पोटाएवा ग्रंथों छे, प्रस्तोत निबन में दिरेई दीजी ने यह समझाया है कि ततकाल भारतिय समाज में व्याब अनाचार के केवल बाहरी स्थर पर है, यह चे कि आपना जे त्यारना भारतिय समाज छे, ततकाल एकले, हाल यहनों जे भारतिय समाज छे, एनामा ब मुल्यों के प्रती आस्था कायम है, पन साचो तो इछे कि आजे पन छे लोकों मा मानविय मुलों, छे, जे मानवताना जे मुल्यों छे, जे गुणों छे मानवताना, एई छे, एव ना प्रती छे, एक आजी एना आस्था छे, टकी रेली छे, कायम छे, अपने जीवन में गटित कुछ गटनाओ के द्वारा बताया गया है कि हमें निरास नहीं बोना चाहिए हजारी जीजी छे एणे बताना जीवन माझे गटना थाई गटनाथी आपने आस्थावान बने रहीं बोने जीवन माझे चे प्रति आस्थावान बने रहेना चेहे जीवन मां छे ए आपने छे ए सारी बाबतों छे ग्रौन करवानी हने पोजीटिव जहने आपने कहिए ए पोजीटिव क्या स्थावान रेवू जोई है तो अब हम देखते हैं हमारी यह इकाई कि क्या निराश हुआ चाहे तो लेख़ कहिना चाहते हैं कि सु आपने चे जिनके मा निराश थाओ जोई है तो कि नाधम में भी परिस्तिती आवे चाहता आपने निराश थाओ जोई है नई तो अब देखते हैं हमारी यह इकाई लेसन नमबर त्री क्या निराश हुआ जाए ये लेसन हजारी प्रशाद त्रिवेदी ने लिखा हुआ है लेसन की शुरुआत करते हैं मेरा मन कभी-कभी बैठ जाता है समाचार पत्र में ठगी, डकेटी, चोरी, टसकरी और ब्रश्टाचार के समाचार भरे रहे कि मारू मन छे ये क्यारेक ये निराश थाई जाए छे समाचार पत्र में ठगी, डकेटी, चोरी, टसकरी और बश्टाचार के समाचार भरे रहे रहे लगता है कि देश में कोई इमांदार आदमी रहा ही नहीं है हर व्यक्ति संदेह की द्रश्टी से देखा जा रहा है कि यारे कि एन थाय चे कि आरोप अने पत्य आरोप एटलेके सामे छे ए जवाब करतो है ए जवाब केवो होई छे के ना उपर पाछो सामे पाछो प्रती आरोप लगावामा आवे छे तो एवु वातावरन के बनी गयों आउने एवु लागे चे कि जाने देश मा कोई इमानदार व्यक्ति छे ऑ रयोज नाथी आने बधी व्यक्ति छे एक केवी रित्ना जोवे छे संधे अधिले संकानी नजरे के दर एक व्यक्ति छे एक पिजानी साथ संकानी उनर्ज जो जो जितना ही उचे पद है उनमें उतना ही अधिक दोस्त दिखाई जाते हैं जे व्यक्ति छे उचया पद वपर होए तो एनमा आपणी उचया जो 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 जोई चे पण हजी पण यू लागे छे के देश माँचे गणा बदा इमान्दार व्यक्ति छे एवग नथी के फले चारे बाद्च वातावरं छे क्यो जे चोरी तसकरी बस्ताचार एक बहुत बड़े आदमी ने मुझसे एक बार कहा था कि इस समय सुखी वही है जो कुछ नहीं करता जो कुछ भी करेगा उसमें दोस लोग दोस पोजने लगे कि एक छे एममोटा व्यक्ति एक एक किदू कोने लेखण ने किदू कैक वारिमने किदू किदू के आजे जो समय मां जो सुखी चे तो कौन छे किदू को जो जो कोई पण करें चे तो एनुआ शू थाय चे येना सिंवना दोस वोगों ठेटले आक बाताच एक गोतवा लागी चाहे चेनी भूल भूल गोतवा लागी चाहे उसके सारे गुण भूला दिये जाएंगे और दोसों को बढ़ा बढ़ा कर दिखाया जाने लगे गा उसके जो सारे गुण है वो दिखाई देते नहीं है केना मजे सारा गुणों छे ये देखाडवामा आवता नथी बधु आदमी दोसी अधिक दिखरा है और गुणी कम या बिल्कुल नहीं के कार आत्यार ना इज छे के जे कोई व्यक्ति छे ए व्यक्ति ना जे दोसों रहेला छे इदोस ने वधारे न वधारे वधारी ने बताडवामा आवे छे अने एनामा छे ए गुणों छे एने कांतो चे चिन्तानों विशय छे क्या यही भारत वर्ष है जिसका सपना तिलक और गांधी जी ने देखा ता के छे सुई के त्यार नुझे समय छे इज भारत वर्ष नुझे जोय तो लोकमान्य दीड़क और गांधी जी एलकोई देख जोय तुके रविंद्र नाथ टागोर और मन्मोहन मालविय का माहान संस्कुरूत सब्य भारत वर्ष किसी अतीत में गहरोग डूब गया शो के छे रविंद्र नाथ टागोर छे अने मदन मंमालवियर छे इलकोई नुझे महान संस्कुरूत छे एचे मेंद्र आपीत हिंदू और मुसल्मान यूरोपीय और भारती आदरसों की मिलन गुमी महा मानव सम्मुद्र क्या शुखी गया है के आपना देश मांचे केटली बदी वीवित जातियों छे तो एम केचे के आब दी जे जातियों छे आर्या द्रावियर हिंदू मुसल्मान याने यूरोपीय अबद्धा चे ये भारत ना आदरसों की मिलन गुमी केवाद तो इजे महा मानवनों एक सम्मुद्र चे जाने सो सुखाई गयो चे मेरा मन कैता है ऐसा हो नहीं सकता लेखक सुखे चे क्या बधू बले एमू लाखतों हो ये पंचे ता ये मारू मन एउखे चे के आवो ठर अगों सकता की माला खिकर हो ये जा और सकता अपनों जे भारत हतों एक चे आने पाच्युन रहसए, येम कोन केचे लेखक केचे लेखक केचे का मारू मन एउखे आवो बदू चे ये देखायजे अगतितमा, पन अंदर रखानी चे ए पन धोड़ा सारा व्यक्तियों आप वातावरं छे एक एवू बनेलू छे कि आमणा आमणा नाचे जिऊसो छे एमा कान के एवू वातावरं बनेलू छे कि इमांदारी छे मैनत करके जिवीका चला आने वाले नीरीह और पोले-पोले श्रम जिवी पीस रहे है एम के छे कि इमांदारी छे जिवीका चला आरे छे पोतानू पुजरान चला आरे छे एवा छे निर्दोस अने बोडा लोको छे जे स्रम जिवी छे कांगडार वर्ग छे ए लोको छे एवा लोको छे पीसाई रहे है और जूट तथा खरब का रोजगार करने वाले फल्भूल रहे है अने जे खोटा लोको छे अने धुखो आपे छे एवा लोको छे ए लोको छे जे रोजगार करे छे ए लोको छे इन यत्याना बोल बाला छे यहाँ पर जो नरेटर है वो चुपचाप एक जगा पर बैटके निउस्पेपर पढ़ते है तो निउस्पेपर में उनको आए दिन चोड़ी डकेटी की निउस मिलती रहती है वो थोड़ा सा उनका मन दुख हो जाता है यह सब पढ़के आरो प्रत्यारोपन का कुछ ऐसा वातावरन बन गया है कि लगता है देश में कोई इमानदार आदमी ही नहीं रहा गया है उनको यह सब पढ़के ऐसा लग रहा है कि आज बाज कोई अच्छा और नेक दिन इंसान ही नहीं है हर व्यक्ति संदेग की दुरुष्टी से देख जा रहा है हर व्यक्ति देखने जाए तो आज किसी ना किसी मौरे पे किसी ना किसी शक्की बुनियात पे खड़ा होता मिलता है उनको जो जितने ही उंचपद में उनमें उतनी ही अधिक दोश दिखाई जाता है जितकी पोजिशन और जो सकस्पुल है उनमें बहुत सारी कम बहुत कलतिया बहुती बरश्टा चार देखने को मिलता है आज कल एक बहुत बड़े आदमी ने मुझसे एक बार कहा था कि इस समय सुकी वही है जो कुछ नहीं करता जो कुछ भी करेगा उसमें दोश लोग दोश खोजने लगेंगे एक आदमी ने उने बोला था उनको या दिये जाएंगे और दोशों को बड़ा चड़ा कर दिखाया जाने लगेगा बुलेंगे सारे जो गुन है वो दूर हो जाएंगे एक्चलि ये स्वभाविक भी है कि इनसान कितना भी कर ले कितना भी अच्छा कर ले लेकिन अगर वो एक गलती करता है तो वही गलती पे फि दिख रहा है गुनी कम या बिल्कुल ही नहीं स्थीती अगर ऐसी है तो निश्ची ही चिंता का विशय है यहाँ पे हमारे जो नरेटर है वो बोलते है कि लोगों में दोशी जादा देखने को मिलते है कि जिसमें गुन है वो नहीं देखते है दोश जादा दिखाए देरे तो फिर ऐसा माना जाता है ओए गाकी फिर दोशी ही है सब गुनी कोई नहीं है ये बहुत ही हमारे आचिंटा का विशय है क्या यही भारत वर्ष है जिसका सपना तिल्लक और गांदी जी ने देखा था रविण रनाथ थाकुर और मनमोहन मालिय का माहान संस्कृति शब्य भा है महामानो समुद्र क्या सुखी गया है महामानो समुद्र यहा पर मानो का रदई के बारे मेरा मन कहता है कि ऐसा हो ही न ही सकता हमारे महान मनिय सब्सक्तों की नहीं लगता है और सप्णों का भारत है हमारा और हमेशखार रहेगा यह dość यह सहीं है कि इन दीनों पुछ ऐसा माहौल बना है कि सबस्टक्र, ए गॉले के निर्दोस निर्दोस लोगो छे अनerson परियाई समझा जाने लगा है सच्चाई केवल बीरू और पेपस दोगों के इसे पड़ी समझा जाने लाचार लोगों के बारे में लोगों के बारे में लोगों कि आस्था ही इले लगी है जो आगेस जीवन मां आवे तो महान जे मुल्यों छे आपणा एना आमा जे लोगों ने आस्था रहे लिए आस्था चे के वी लागे रगमगावा लागे परन्तों उपर उपर जो कुछ दिखाई देरा है वह पहुत ही हाल की मनुष्य निर्मित न नितियों छे ये नितिनियम हो छे ये नामा जे कुन रइगी खामियों रइगे छे एनी है देनश्य पुद्धी नहीं परिस्थित्यों का सामना करने के लिए नहीं सामाजीक विदी विद्धित्यों को बनाते हैं अने मίο पूद्धिनियों नxis परम्नेटी शामनों छे औ Talking पर उन्हें बदल देती है जो इनीती नियम होने बदलावी ना के नियम कानून सबके लिए बनाये जाते हैं और सबके लिए कभी-कभी एक ही नियम सुख कर नहीं हो कोना माटे बनावा मांव के बद्धा माटे आपने भारत देशना शंथान ने के सर खम अधिकार में लाजने जे नियम न कानून सबकेते हैं निती नियम होने ए ऑपन्हेरा का attempts है चाल यह इनितीज़ा को नारा एक दुखी निवडें चें वद्धा माटें चें ईफुकारी होता ने नजी सामाजिक फाइदे कानुन कभी यूग-यूग से परिक्षित आधरसों से टकराते सामाजिक काईदा कानुन चें यूग-यूग थी छे एक विजा चें एक टकराय छे कसोटी ऊपर खड़े उत्र अगर पढ़ था से देखकर हतास हो जाना ठीक नहीं है मुझे तो नहीं लगता शायद यह कही न कहीं है और सकनों का भारत है हमारा और हमेशा रहेगा यह सही है कि इन दिनों कुछ ऐसा माहौल बन गया कि इमानदारी से मेहनत करने करके जीवी का चलाने वाले मेरे ही और भुले भाले श्रम जोड़ी इस रहे है और जूट और फरेब रोज करने वाले फुल फुल रहे है जो इज़त से काम कर रहे हैं वो नीचे ही जा रहे है और भुले श्रम कर रहे हैं अश्राचार कर रहे हैं इमानदारी को अच्छली मुटा का सिन्होनी मिजमाना लाता है मैंदो उसका परियाए वाची से बना थी इमानने लगा है जो इमानदार है जो इमानदार है सच्चाई के वल भीरू बेबस लोगों के हिस्से में परती है जो सच्चाई होती है ते लोग है जो बेबस है उनको है सच्चा ही लगती है जो उपर जा रहे है। जो सऩास हो रहे हैं उनको इमानदारी इसके कोई चीज लखती ही नहीं है ऐसे सित्य में जीवन के महान मुलियों के बारे में लोगों की आस्सा ही हिलने लगी है। लोग सत्य आस्ता लोगों पर विश्वास करना ये सब चीज़े ये मुद्दे भटक रहे हैं लोग और कुछ अलगी दाइब की यूमन बन रहे हैं पर उपर उपर जो कुछ दिखाई दे रहा है बहुत-बहुत ही हाल की मनुष्य निर्मद नेतियों की तृतियों की देन है देखने जाए तो मानों की ही कमियां बूलों की वज़े से ही सब चीज़े हो रहे हैं तद्धा मनुष्य नई परिश्टित्यों का सामना करने तो लिए नए समाजित्वीदी निशेदों को बनाती है उन्हें ठीक साबित ना होने पर उने बदलती है अच्छली देखने जा लेकिन उपरी सत्फ़ अंपरी सत्फ़ और उसकी मैंजेसे जो हमारी उपर की जो हिस्सा है यह सरानियम की विज़े से हीलती रहती है और वह पहले भी हो चुका है और अबी भी होगा उसे देखकर हतास हो जाना ठीक नहीं है और नहीं है महत्वा नहीं दिया है कि भारत वर्ष एक यारे पन भौतिक वस्तुओनों संग्रे करवो यह वस्तुओने छे वधारे महत्वा आपेलू नथी उसकी द्रश्टी से मनुस्य के पितर जो महान आंत्रिक तत्वा स्थीर बाव से बेटा हुआ है वही चरम और परम अधे उसकी द्रश्टी ाम भौतिक वस्तुओनों संग्र नथी अस्टुओने करवो यह वस्तुओन के उ संग्र करव ले अमें परमुंत चें। लोग, मोह, काम, प्रोध, आधी, विकार, मनुष्य में स्वाभावीक रूठ से विद्यमान रिणते हें। चाता मनुष्य चे, एक काम, क्रोध , और यृत नास्व करीने पंऑकोगरेंे मनुष्य और जोईसा सा जोईसी पकारें। जै कि जूदूआ है कि जूवसमा है this rock